नॉर्थ इस्ट आज भलेह में दूर लगता हूँ, लेकिन जिस प्रकार से साउध इस देश्या का विकास हो रहा है, जिस प्रकार से आशियान देशों में का महत्व बढ़ रहा है, वो दिन दूर नहीं होगा, हमारे इस्ट की प्रगती के साथ साथ, नॉर्थ इस वैश्वि ताकत से आज 39 की प्रगति के लिए रहा हूं बोड के लिए नहीं कर रहा हूं जी मुझे मालू है कि करवट लेता हुआ विश्व की नई समुरचना किस प्रकार से और तम 39 का क्या महत्वा बढ़ने वाला है और नौर्थ इसकी जहो जलाली गवरवगान फिल से कैसे सुरू होने वाला है उन मैं देख सकता हूं और इसलिए में लगा अर इसलिए हमारी सरकार ने नौर्थ इसकी विकास को पहली प्राफिक्ता दी है पिछले नौ वर्षों में लाखो करोड रुपी है नौर्थ इसकी इंफ्रासेक्टर पर हमने लगाएगे आज आधुनिक हाईवे आधुनिक रेलवे आधुनिक नए एरपोर्ट ये नौर्थ इसकी पहचान बन रहे है आज पहली बार अगर तला रेल कनेक्टिविटी से जुड़ा है पहली बार मनिपूर में گुर्स ट्रेन पहुंची है पहली बार नौर्थ इसकै वंधे भरड़ जैसे आधुने क्त्रेन चली है पहली बार अनौराचल प्रदेज में ग्रीन फिल एर्पोर्ट बना है पहली बार अनुराज चल में सिक्किम जैसे राज एर कनेक्टिविटी से यूड़ा है पहली बार बोटर वेज के जरिये पुरुवत्तर इंटरनेशनल ट्रेड का गेट्वे बना है पहली बार नौर्ट इस्ट में एम्स जैसा मेडिकल सबस्तान खुला है पहली बार मनिपूर में देश की पहली स्पॉर्स उनिवर्स्ट्री खुल रही है पहली बार मिजोरम में इंग्यन इस्टिक्र आप मास कम्निकेशन के से संस्ता खुल रहे पहली बार केंट्री ये मंती मंदल में नौर्ट इस्ट की इतनी भागीदारी बढ़ी है पहली बार नागा लेंड से एक महिला साउंसाज रात सभा में पहुँची है पहली बार इतनी बड़ी संग्या में नौर्डिस के लोगों को पद्म पुरुषकार से सम्मानिक किया रहा है पहली बार पुरुषकार से लसिजबर भुकन जैसे नायकी जाकी गंदकर्टर जुरस में शामिर हुई है पहली बार मनिपुर में रानी गाडिल्लू के नाम पर पुरुषकार का पहला ट्राइबल फिडम फाइकन वीजिम बना